तो हेलो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का makeup tutorial जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो काम करना होता है ना, सबसे पहले आप अपने लिप्स को ना प्रेप कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे लिप बाम का यूज़ किया हुआ है। अभी आप मेरा स्किन टोन देख सकते हैं, मैंने अपने फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, सिर्फ एकदम अच्छी तरह से इसे क्लीन किया हुआ है। और उसके बाद देखिए सबसे पहला जो काम करना होता है ना makeup के पहले, आपको प्राइमर यूज़ करना होता है। तो अच्छी तरह से प्राइमर ले लीजिए और अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए, पूरे फेस पे, अपने नेक पे, ईयर पे। प्राइमर जो है ये मैंने ली है 24 कैरेट वाली, जो कि पर्पल की है। और यहाँ पे मैं सीरम यूज़ कर रही हूँ जो कि गोल्ड सीरम है। ये है गुड वाइब्स की gold 24 carat serum. Serum apply करना मस्ट है फ्रेंड्स, अगर आपको चाहिए ना आपका जो makeup है ना वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहे और बहुत ज़्यादा ग्लोई लगे तो आप सीरम का यूज़ ज़रूर करिएगा। और इसे अच्छी तरह से हम अपने फेस पे पूरा अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद मैं लेने वाली हूँ रिवैल्यूएशन का एच डी प्रो कंसीलर, जो कि फ्रेंड्स मैं यहाँ पे टू कॉम्बिनेशन करने वाली हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है येलो बेस, ये लाइट येलो बेस है जो कि मैं अपने स्किन पे अप्लाई कर रही हूँ। और इसके बाद मैं यूज़ करूँगी क्रेलॉन का, जो मैं टू फाउंडेशन को यूज़ करके अपने पूरा फेस पे ना अच्छा एक शेड दूंगी, जिससे कि फ्रेंड्स मेरा जो ये फाउंडेशन है ना ये बिल्कुल भी मैच होता है। और ये मैंने हमेशा यूज़ किया हुआ है तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। और ये परफेक्टली फाउंडेशन मर्ज होता है और एकदम से ऐसा केकी और फेकी नहीं लगता है आपके स्किन पे, परफेक्ट लगता है एकदम। तो ये जो दूसरी फाउंडेशन आप देख रहे हो ना, ये है क्रेलॉन की, नंबर है 26। अगर आप मेरे स्किन टोन के अकॉर्डिंग है, इंडियन स्किन टोन, तो ये वाली जो फाउंडेशन है ना, ये टू मिक्सर आपको करना ज़रूरी है। एक सबसे पहले येलो बेस लगा लीजिए, आप चाहें तो क्रेलॉन का भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एच डी प्रो लिया था, आपने स्टार्टिंग में देखा रिवैल्यूएशन का पैलेट से, और उसके बाद क्रेलॉन। फाउंडेशन चूज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे ना अच्छी तरह से डैब डैब करके अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना होता है। फाउंडेशन अप्लाई करने का सबसे सही तरीका यही होता है कि आप अपने ना स्किन टोन से एक शेड हमेशा लाइट लेना होता है आपको, और दो मिक्सचर करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा आपका makeup एकदम फ्लॉलेस लगता है। आपकी स्किन टोन कैसी भी होने दो, दाग धब्बे भी होने दो, तब भी ये छुप जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अप्लाई कर लिया है पूरे नेक पे, पूरे फेस पे। आप थोड़ी देर के बाद आप देखना ये स्किन एकदम परफेक्ट लगेगी, बिल्कुल भी ऐसा लगेगा नहीं कि ये फाउंडेशन अप्लाई किया हुआ है। थोड़े टाइम के बाद ये पूरी अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो जाती है हमारे स्किन में। अब मैं यहाँ पे अपने फेस पे कॉन्टोर कर रही हूँ, जो कि मैंने लिया है गुड वाइब्स का। ये काफ़ी अच्छा है, सॉरी एन वाई बे का है ये फाउंडेशन कंसीलर।
और मैं ना हर एक डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मेंशन कर दूंगी कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ और उनके नंबर वगैरह शेड जो मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगी, ताकि अगर आप मेरे स्किन टोन के हैं तो आपको ईज़िली makeup करना आ सकता है। तो वैसे तो अभी रक्षाबंधन और तीज त्योहारों का समय शुरू हो चुका है, तो हर कोई चाहता है ना कि बहुत ही अच्छा दिखे, तो ये उनके लिए है वीडियो मैं लेकर आई हूँ। तो देखिए फाउंड हमने कंसीलर को अच्छे से सिर्फ डैब डैब किया है फ्रेंड्स, और कुछ नहीं किया। कंसीलर को आपको एकदम से ये नहीं करना होता है मर्ज, सिर्फ उसे डैबिंग करना होता है। और ब्रश लेके ना, कॉम्पैक्ट पाउडर लेके मैं अपने ब्रश के हेल्प से उस पर जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया है जस्ट वहाँ पे उसे अप्लाई करूँगी, प्रेस करूँगी। उसके बाद प्रेस पाउडर लिया है मैंने यहाँ पे। यहाँ पे मैंने जो ये पाउडर यूज़ कर रही हूँ कॉम्पैक्ट, ये है कलर बार की और इसका शेड भी है ट्वेंटी सिक्स नंबर। ये सबसे best है और अच्छी तरह से हमारे जो स्वेट वगैरह आती है ना फेस पे, वो बिल्कुल भी नहीं आता है। तो ये कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ किया है मैंने यहाँ पे। अच्छी तरह से डैब डैब करके हमें कॉम्पैक्ट पाउडर लगा लेना है। अब बारी आती है आईब्रोज़ को you know set करने की। सबसे पहला जो काम करूँगी मैं अपने फेस पे जहाँ पे भी मुझे ऐसा फाउंडेशन या फिर पाउडर दिख रहा है उसे मैं क्लीन कर लूँगी ब्रश के हेल्प से। उसके बाद हम आई makeup करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको आई makeup करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो ज़रूर करिए। यहाँ पे मैंने कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी कंसीलर ले सकते हैं या फिर फाउंडेशन ले सकते हैं और अपने आई लीड पे इस तरह से अप्लाई कर लीजिए। इससे क्या होता है ना, जब भी आप अपने आई makeup करते हो ना तो बहुत ही सुंदर लगता है। आई लीड पे जब भी आप कोई भी सीमर वगैरह यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा लगता है और उठ के दिखता है हमारा आई makeup. यहाँ पे मैंने ब्रश लिया है और कंसीलर लगाने के बाद यहाँ पे मैं ब्रश से कॉम्पैक्ट पाउडर से इसे अच्छी तरह कवर कर लूँगी ताकि वो एकदम से फैले ना। उसके बाद मैंने यहाँ पे मैबलिन का न्यूड लिया है आई पैलेट, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैं अपने ड्रेस अकॉर्डिंग अपनी आईज़ makeup करूँगी। तो हल्का सा लाइट पिंक लिया है मैंने सबसे पहले। हमेशा याद रखना है आपको फ्रेंड्स कि जब भी आप आई makeup करें तो सबसे पहले एक लाइट शेड अप्लाई करें जो कि आपके आईज़ एरिया के ऊपर हो। ये बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देने वाली बात है। सबसे पहले आपको लेना होता है एकदम लाइट शेड, जो कि आप जैसे आप देख सकते हैं मैं क्रीज लाइन बना रही हूँ इस तरह से। तो पूरा ऊपर की तरफ आप अप्लाई कर लीजिए लाइट शेड को। उसके बाद मैं डार्क कलर लूँगी, इसमें से पिंक शेड की डार्क कलर जो कि मजेंडा कलर है। तो मैं इसे आई लीड पे ही सॉरी क्रीज लाइन पे इसे अप्लाई कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं दोनों का कॉम्बिनेशन ये काफ़ी अच्छा है एंड उठ के लगता है आपका जो आई makeup है ना वो इन्हांस होता है और सबको नोटिस होता है कि आपने आई makeup किया हुआ है। तो कुछ इसी तरह से आपको अपने क्रीज लाइन पे बनाते हुए इस डार्क शेड को अप्लाई कर लेना है।
उसके बाद मैं अपने ड्रेस अकॉर्डिंग सीमर वाली जो पिंक कलर है उस पर अपने आई लीड पे इसे अप्लाई कर लूँगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये तीनों का कॉम्बिनेशन है ना फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा लगता है। सबसे पहले हमने लाइट लगाया, उसके बाद हमने डार्क कलर लगाई क्रीज लाइन पे, फिर बीच में जब भी आपको कोई भी सीमर या फिर अच्छी सी लीड पे यूज़ करना है आपके ड्रेस अकॉर्डिंग तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बस एक्सेस जो था वो मैंने यहाँ से क्लीन कर लिया है ब्रश के हेल्प से। अब मैं यहाँ पे आ, काजल जो पेंसिल आईलाइनर होती है फ्रेंड्स, मैं उसका यूज़ करने वाली हूँ अपनी लाइनर को ड्रॉ करने के लिए। तो कॉर्नर से स्टार्ट किया है मैंने, आप जैसे कि देख सकते हैं। और मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग सा लगता है कि जब भी मैं पेंसिल लाइनर लगाती हूँ तो मैं कैमरे में देख के भी लगा लेती हूँ। वैसे मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं आप लोगों के लिए, अगर नहीं चेक किया है तो ज़रूर चेक करिएगा। पेंसिल लाइनर आईलाइनर लगाना बहुत से लोगों को नहीं आता है, बट ये बहुत ही ईजी एंड आसानी से आप यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं कैमरे में ही देख के ही आप लोगों के सामने ही कर रही हूँ। और अच्छा सा हमें लाइनर को थोड़ा सा विंग्स लाइन में बनाऊंगी। और इसके पहले भी मैंने वीडियो बनाई है आईलाइनर, पेंसिल आईलाइनर आप किस तरह से घर पे बहुत ही आसानी से लगा सकते हो, और ये ट्वेंटी फोर आवर्स तक रहती है, तो ज़रूर चेक करना उस वीडियो को। उसके बाद मैं वाटर लाइन पे वाइट काजल का यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। वाइट काजल इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हमारी जो आईज़ है ना वो बहुत ही बड़ी बड़ी लगती है और बड़ी आईज़ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। और एक्सेस जो है उसे मैं क्लीन कर लूँगी ब्रश के हेल्प से। अब मैंने यहाँ पे पर्पल कलर थोड़ी सी लाइट शेड में यहाँ पे ला पेंसिल ली है, तो इसे वाटर लाइन के नीचे के साइड में मैं इसे ड्रॉ कर रही हूँ। आप चाहें तो ब्रश में लेके हल्का सा आप पिंक शेड दे सकते हैं यहाँ पे, तो ये काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि मेरा जो गाउन है ये पिंक कलर का है और मैं इसे ही इसलिए उसी अकॉर्डिंग इसे यूज़ कर रही हूँ इस कलर को। सो फ्रेंड्स देखिए, ये हल्का हल्का सा makeup किया है मैंने, बहुत ज़्यादा एकदम से डार्क नहीं कर रही हूँ। अब उसके बाद बारी आती है आईब्रोज़ फील करने की। तो सबसे पहले नीचे के साइड में आ, मैंने यहाँ पे आउटलाइन ड्रॉ किया जैसे आप देख सकते हैं, और ऊपर की तरफ में भी, तो दोनों को बीच में से इस तरह से फील कर लेना है। मैंने यहाँ पे ओरिफ्लेम का कॉम्पैक्ट you know लिया हुआ है, जिससे कि मैं अपनी आई शेडो को फील कर रही हूँ। ओरिफ्लेम के प्रोडक्ट्स काफ़ी नेचुरल होते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी तरह से एकदम नेचुरल लगता है, बहुत ज़्यादा ऐसे उठ के और उभर के नहीं दिखता है कि बहुत। और मुझे थिक एब्रो करना पसंद है तो मैंने थिक एब्रोज़ रखी हुई है। आप पतला करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इस तरह से हमने दोनों एब्रोज़ को फील कर लिया है। जो एक्सेस लगे उसे अपने फिंगर से आपको जस्ट ऐसे वाइप कर लेना होता है।
तो हमारी आई मेकअप डन हो चुकी है। अब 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 मैं यहाँ पे लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ सबसे पहले। इसके बाद अब मैं लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। ये जो है सोफायर की लिपस्टिक है और रेड कलर की लिपस्टिक मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ फ्रेंड्स। और आपने देखा जब हमने फाउंडेशन जो अप्लाई किया है टू मिक्सचर वाला, ये बहुत ही कमाल का लग रहा है, एकदम फ्लॉलेस लग रहा है। ऐसे बिल्कुल भी लगता नहीं है कि आपने अपने फेस पे बहुत ज़्यादा फाउंडेशन का यूज़ किया है। ओ my God, दांतों पे लग गया तो इसे रिमूव कर लेते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है <laughs> तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग। और मैं यहाँ पे ब्लशर का यूज़ कर रही हूँ पिंक कलर का, जैसे मेरे ड्रेस के अकॉर्डिंग है, और ये ओरिफ्लेम का ही है सेम फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं लिपस्टिक लगाने के बाद ही हमारी जो स्किन है वो कितनी अच्छी है एंड फ्लॉलेस लग रही है। अब बस आपको आ, अपने इयररिंग्स एंड झुमका जो भी है आप इसे वेयर कर लीजिए। तो मेरी ड्रेस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे ली हुई है झुमका, तो आप देख सकते हो। बस झुमके यहाँ पे मैं पहन लूँगी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी ना ज़रूर कमेंट करके आप लोग बताइए। अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और मुझे हे, हेयर स्टाइल इतनी बनाने नहीं आती है, बट मैं खुले बाल ज़्यादा रखना पसंद करती हूँ। तो कुछ इस तरह से बालों को अब मैं आप लोगों को साथ में थोड़ा सा एक शेयर कर देती हूँ। बालों को आगे लेके जस्ट उसे ट्विस्ट कर दूँगी मैं, तो इस तरह से भी एक हेयर स्टाइल जो है वो रेडी हो जाती है। वैसे खुले बाल मुझे ज़्यादा पसंद है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यह हमारा मेकअप जो है ना सिंपल सा रेडी हो चुका है। बहुत ज़्यादा आपको फाउंडेशन और ये सारी चीज़ें यूज़ करना की ज़रूरत नहीं पड़ती, वैसे भी आप खूबसूरत लगते हैं। बालों की हेयर स्टाइलिंग आप जैसे बनाना चाहें आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लिप दिखा रही हूँ। एक चीज़ और ध्यान देना फ्रेंड्स कि आप मस्करा लगाना यहाँ नहीं भूलना। मैं थोड़ा भूल गई थी यहाँ पे मस्करा वगैरह यूज़ करना। आज की वीडियो कैसी लगी सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए।